नमस्कार दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं dhoom 4 के बारे में। जेम्स बॉन्ड फिल्म की तरह बनेगी dhoom 4 फिल्म। उदय चोपड़ा और अभिषेक बच्चन का पत्ता कट चुका है। अभिषेक बच्चन और उदय चोपड़ा भले ही बड़े फिल्मी घराने से हैं, परंतु दर्शकों ने दोनों को नकार दिया है। नतीजा है कि उनके हाथों से dhoom 4 फिल्म फिसल रही है और दोनों के लिए सबसे बड़ी उपलब्धि इस फिल्म को करना है। लेकिन फिल्म निर्माता आदित्य चोपड़ा की dhoom 4 सीरीज को आगे बढ़ाकर अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर ले जाना चाहते हैं। इस फिल्म का बजट भी बढ़ाना चाहते हैं। वे इस फिल्म को लेकर अनेक प्रकार के खबरें सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं और इन खबरों के मुताबिक इस फिल्म में विलन के किरदार में shahrukh khan भी हो सकते हैं। और एक खबर यहां तक भी आ रही है कि ये सारी चीजें और भी ज्यादा फिल्म को दिलचस्प बनाएंगी। इस फिल्म में hrithikroshan को वापस से लिया जा सकता है। इस फिल्म की सीरीज दर्शकों द्वारा बहुत ही ज्यादा पसंद की जाती है और आने वाले समय में ये सीरीज बहुत बड़ी सुपर ब्लॉकबस्टर फिल्म साबित होगी। अब देखना ये है कि इस फिल्म में अभिषेक बच्चन और उदय चोपड़ा को रखा जाता है या फिर नहीं। जैसे कि आप जानते हैं कि ये दोनों ही बहुत ही बड़े घर से हैं। अभिषेक बच्चन जो हैं, इनकी मूवीज तो मतलब बॉलीवुड में खोसी गई है, यानी कि दर्शक इन्हें देखना पसंद नहीं करते हैं या फिर कहानी इनके लायक नहीं होती है। तो जितनी भी फिल्मों में ये नजर आते हैं तो वो फिल्म कहीं ना कहीं थोड़ी सी फीकी पड़ जाती है और ब-, बॉक्स ऑफिस पर थोड़ी सी अ, टिक नहीं पाती है, यानी कि सिमट कर रह जाती है, काफी अच्छा बिजनेस नहीं कर पाती है। वहीं अगर मैं ऐश्वर्या की बात करूं या फिर अमिताभ बच्चन की बात करूं तो दोनों ही बड़े ही दमदार कलाकार हैं। अपने आप में दोनों की जो फिल्में होती हैं, दर्शक उनकी फिल्मों को देखने के लिए हमेशा ही बेसब्र रहते हैं। लेकिन अगर मैं उदय चोपड़ा की बात करूं या फिर अभिषेक बच्चन की, तो दोनों ही, अ, फिल्म इंडस्ट्री में फीके से पड़ गए हैं। इनकी फिल्मों में, अ, कुछ ज़्यादा काम नज़र नहीं आता है और ना ही कोई डायरेक्टर इनको अपनी फिल्म में लेना चाहता है। dhoom 4 की बात करूं तो अगर आपने पिछली फिल्में देखी होंगी, यानी कि धूम, धूम 2, धूम 3, ये तीनों ही जो सीरीज थी बहुत ज़्यादा अच्छी साबित हुई थी और काफ़ी ज़्यादा चीज़ें इसमें दिखाई गई थी जो कि दर्शकों को बहुत ज़्यादा लुभा रही थी और अपनी ओर आकर्षित कर रही थी। लेकिन कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें सोचकर जो डायरेक्टर हैं, यानी कि जो मैंने डायरेक्टर की बात की कि वो इस मूवी को, आदित्य जो है वो इस फिल्म को और भी ज़्यादा खास बनाना चाहते हैं, वो सिर्फ इसीलिए क्योंकि जो लोगों की एक्सपेक्टेशन है वो और भी ज़्यादा हाई होती जा रही है, क्योंकि उन्होंने जो धूम या फिर धूम टू, दो और धूम 3 में जो चीज़ें देखी उससे हाई लेवल पर चीज़ें देखना चाहते हैं। और dhoom 4 को लेकर जो फैंस हैं वो बहुत ही ज़्यादा बेसब्र हैं और ये जानने के लिए कि आखिरकार इस पूरी फिल्म में स्टार कास्ट क्या होगी, कहानी क्या होगी, कैसा डायरेक्शन होगा या फिर क्या स्क्रीन प्ले, ये सारी चीज़ें जानने के लिए जो लोग हैं बहुत ही ज़्यादा उत्सुक हैं। तो मैं जल्दी लौटूंगी इस पूरी जानकारियों के साथ कि आखिरकार इसमें क्या स्टार कास्ट ली जा रही है डायरेक्टर द्वारा और क्या इसकी कहानी है, किस कहानी पर काम कर रहे हैं या फिर कौन सा वीएफएक्स यूज कर रहे हैं या फिर नहीं कर रहे हैं। तो सारी चीज़ों की जानकारियां लेकर मैं ज़रूर लौटूंगी और वो भी जल्द से जल्द। तो जल्दी मिलेंगे लेटेस्ट एंटरटेनमेंट न्यूज़ के साथ या फिर और कोई खबर के साथ। Thank you so much, keep watching Todez for more news. Channel को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसके साथ साथ Todez की ऐप को ज़रूर डाउनलोड करें और आप हमारे सारे शोज और प्रोग्राम्स यूट्यूब चैनल पर देख सकते हैं। धन्यवाद।